हेलो दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं Unbox Education. मैं स्टूडेंट के लाइफ के प्रॉब्लम, कंफ्यूजन और डिसीजंस पे बातें करता हूं। लास्ट वीडियो में हमने बात की थी कि इज आईआईटी एवरीथिंग, क्या आईआईटी सब कुछ है? इस वीडियो में हम बात करेंगे if not IIT then come fees में, लोवेस्ट फीस में कुछ बेहतरीन colleges जहां पे आपको बहुत अच्छा प्लेसमेंट मिल सकता है और उसकी फीस कितनी कम हो सकती है, गेस करो। मैं इस वीडियो के आगे बात करूंगा इसी टॉपिक पे आज। सो, इस चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लो, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना क्योंकि उनका भला हो जाएगा। तो बिना वीडियो को स्किप किए फटाफट से टॉपिक पर आते हैं। देखो, engineering करने का सिंपल सा फंडा है जो लास्ट वीडियो में भी हमने डिस्कस किया था कि या तो आप टॉप इंस्टीट्यूशन से कर लो जिसमें आईआईटीज आते हैं, अगर आप कर पाए, अगर आप कंपटीशन क्रैक कर पाए, टॉप 50 कॉलेज से कर लो पूरे इंडिया में engineering, जितने भी टॉप 50 इंस्टीट्यूशन है, ऑब्वियसली वहां कंपटीशन के थ्रू ही एंट्री होगी, नॉट जेई, बट किसी किसी कॉलेज का अपना भी एंट्रेंस एग्जाम होता है। या फिर आप किसी भी ऐसे कॉलेज से करो जहां पर फीस स्ट्रक्चर कम हो, आप engineering के लिए वैसा ही ऑप्शन चूज करो। क्यों? क्योंकि अभी अभी जो सिचुएशन है engineering की, जो प्राइवेट colleges हैं, प्राइवेट बी ग्रेड colleges हैं, या जो भी, मैं किसी का नाम यहां नहीं लेना चाहता, लेकिन जो भी संस्थान है जहां पर आप हेवीली स्पेंड कर रहे हो, क्योंकि 2 लाख, 2.5 लाख, 3 लाख रुपए तक की engineering की सालाना फीस होती है, तो 3 लाख रुपए के हिसाब से 4 साल में कैलकुलेट कर लो, चार साल, चार साल का engineering प्रोग्राम में तो 12 लाख रुपए के आसपास आपकी बस फीस हो गई। इसके अलावा बहुत सारे अदर चार्जेस होते हैं like admission charges, miscellaneous charges, 1 lakh रुपए ये पकड़ लो। और अगर आप अपने शहर से बाहर जाकर पढ़ रहे हो तब इसके साथ साथ आप हॉस्टल भी ऐड कर लो, 80,000 रुपए से साल का हॉस्टल कहीं कम नहीं मिलेगा, तो आप अगेन 4 लाख रुपए हॉस्टल का भी जोड़ लो आप, तो कितना हो गया, 12 4 16 लाख रुपए हो गए। इसके अलावा 1 लाख मिसेलेनियस पकड़ लो आप, ऑब्वियसली घर आओगे जाओगे, ट्रांसपोर्टेशन इधर उधर, तो 17-18 लाख रुपए खर्च कर रहे हो। 17-18 लाख रुपए किसके पास होते हैं? मिडिल क्लास फैमिली के पास। वो ऑब्वियसली लोन लेंगे, लोन का प्रेशर होगा, या तो पेरेंट्स परेशान होंगे। बॉस पेरेंट्स का समझो वो कैसे पढ़ाते हैं ये वही जानते हैं जो मिडिल क्लास फैमिली के पेरेंट्स हैं, और मैक्सिमम जो है पेरेंट्स इंडिया में वो मिडिल क्लास फैमिली को बिलोंग करते हैं। उनके बस की बात नहीं है ये 8 लाख, 10 लाख, 12 लाख, 14 लाख, 17 लाख आपकी फीस पे करना। अदर अदर engineering colleges के अदर अदर फीस स्ट्रक्चर हैं, तो ये बड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि पेरेंट्स का जो हार्ड अर्न मनी है, है ना, पहले तो उनके पास उतने पैसे भी नहीं है, किसी तरह वो पैसा जोड़ जोड़ कर मान लीजिए आपको देकर पढ़ा भी रहे हैं, लेकिन उसका रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट क्या है?
आप उन engineering college से जहां पर आप 14 लाख, 15 लाख, 16 लाख रुपए खर्च कर रहे हो, वहां से जब आप पास आउट होकर निकल रहे हो तो कितने का जॉब ऑफर क्लेम कर रहे हो, क्या जॉब ऑफर क्लेम कर रहे हो? मैं तो कई ऐसे लोगों को जानता हूं जिनके पास नौकरी भी नहीं रहती है। 14-16 लाख रुपए खर्च करने के बाद आपके पास जॉब नहीं है 2 लाख रुपए की। तो इस ट्रैप में मत फंसो, अपने पेरेंट्स के ऊपर इतना प्रेशर मत दो, क्योंकि समझो उनकी भी फीलिंग समझो, आप तो उनके बच्चे हो, आपके लिए तो वो कुछ भी करेंगे, लेकिन उनके लिए कितना टफ है फीस को पे करना। तो आज मैं कुछ engineering college लेकर आ गया हूं, खुश हो जाओ क्योंकि इतने कम फीस स्ट्रक्चर में है, पूरे 4 साल की पढ़ाई लाख रुपए से कम में हो जाएगी। अब बोलो, पूरे 4 साल का engineering, मैं एक साल की बात नहीं कर रहा, पूरे 4 साल का engineering 1 लाख से कम और बेहतरीन प्लेस, प्लेसमेंट, बेहतरीन प्लेसमेंट। तो अब क्या करना शुरू करते हैं, एक एक करके colleges का नाम मैं आपको बताता हूं। सबसे पहला जो कॉलेज मेरे लिस्ट में है वो है जामिया मिलिया, है ना, जामिया मिलिया यूनिवर्सिटी भी है और ये माइनॉरिटी ऑब्वियसली रिजर्वेशन होता है यहां पर, लेकिन इनका अपना एंट्रेंस एग्जामिनेशन होता है और जामिया मिलिया से देश के कुछ टॉप नॉच पर्सनैलिटी जो है वो यहां से पास आउट होकर निकले। इनका एलुमनाई बेस सॉलिड है और इसकी फीस जो है engineering की मात्र मात्र सत्रह हजार रुपए है साल की। सत्रह हजार रुपए साल में साल में engineering करा देते हैं, तो कितना हुआ ये सत्तर हजार रुपए में आपका 4 साल का engineering कंप्लीट हो जाएगा। जामिया मिलिया जैसा इंस्टीट्यूशन जो इंडिया ही नहीं पूरे वर्ल्ड में एक रेप्यूटेशन रखता है, वहां से आप कर सकते हो इनका एंट्रेंस एग्जामिनेशन देके। मैं लिंक दे दूंगा, आप इसको जाकर आप देख सकते हो। और जामिया मिलिया का एंट्रेंस जो नेक्स्ट ईयर का होगा उसके लिए प्रिपरेशन शुरू कर दो अभी से, तो यार लाख रुपए से कम में engineering हो जाएगी आपकी। सेकंड जो मेरा इंस्टीट्यूशन है वो है एएमयू, ये भी माइनॉरिटी कॉलेज यूनिवर्सिटी है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, और इनका भी अपना प्राइवेट एग्जामिनेशन होता है। और इसकी भी जो बीटेक की फीस है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी भी बड़ा ब्रांड है, और इसकी फीस भी, पूरी फीस बीटेक की 1 लाख रुपए से कम है, पूरे 4 साल की फीस लमसम बीस हजार रुपए सालाना इसकी फीस आती है। इनका भी खुद का एंट्रेंस एग्जामिनेशन होता है, बोर्ड के बेसिस पे भी ये लेते हैं, बट मुस्लिम स्टूडेंट्स को वो ये बोर्ड के बेसिस पे भी वहां पर एंट्री होती है क्योंकि रिजर्वेशंस होते हैं। लेकिन आपको आपके लिए परफेक्ट ब्रांड हो सकता है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। थर्ड जो मेरा कॉलेज है वो है सीआईसी, क्लस्टर इनोवेशन सेंटर। यहां पर भी आपके बोर्ड एग्जामिनेशन के मार्क्स पे हो सकते हैं एडमिशन। इनके पास आईटी ब्रांच है बीटेक में, तो यहां पर आप बोर्ड में 60% ले आओ, या इनका अपना एग्जाम होता है डीयूईटी, ठीक है, उस पर अप्लाई कर लो डीयूईटी में, अगर वो क्लियर कर लिया तो यहां एडमिशन मिल जाएगा। इसकी फीस बोलो, इसकी फीस कितनी होगी? पांच हजार रुपया सेमेस्टर फीस है। कहां लाखों रुपए वेस्ट करते हो जाकर, पांच हजार रुपया सेमेस्टर फीस है इनकी। तो चार साल में, चार साल में कितना हो गया? एक साल का दस हजार, चार साल का चालीस हजार। सीआईसी नाम याद रखना, सीआईसी, ऐसे कॉलेज के नाम सुनने नहीं मिलेंगे आपको। क्यों? क्योंकि आप वही नाम जानते हो जो कि बाजार में ऑलरेडी मौजूद हैं, जिनके एड्स आप देखते हो। तो सीआईसी ऑप्ट कर लो, लाइफ बदल जाएगी, इतने कम पैसे में engineering हो जाएगा। और इनका पैकेज आठ लाख रुपए से शुरू होता है बीटेक सीएस का, आईटी ब्रांच ही है इनके यहां पे। तो सीआईसी को अपने लिस्ट में जरूर रखना। नेक्स्ट जो मेरा कॉलेज है वो है जेईसी। जी हां, जबलपुर engineering college जबलपुर में है, मध्य प्रदेश में है। और ये मैं नहीं बोलूंगा कि बहुत बड़ा संस्थान है, लेकिन यहां पे जो है आप आराम से पांच से छह लाख के बीच अपना पैकेज जो है वो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। और इसकी फीस बताऊं आपको, नाइन्टी थाउजेंड से कम है चार साल की। नाइन्टी थाउजेंड से चार साल, पूरे चार साल नाइन्टी थाउजेंड से कम फीस है इनकी। तो जेईसी जबलपुर को भी आप लिस्ट में रख सकते हो। इनका भी प्लेसमेंट बहुत बेहतरीन नहीं है, लेकिन एवरेज, अबव एवरेज प्लेसमेंट है, अबव एवरेज पांच से सात लाख रुपए का प्लेसमेंट मिल जाएगा आपको यहां से। नेक्स्ट जो ऑप्शन है वो इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी दिल्ली में। बहुत सारे यूनिवर्सिटी के अंदर कॉलेजेस हैं इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी के अंदर, जहां पर सत्तर हजार रुपए से कम में भी चार साल की पढ़ाई हो जाएगी। एक ऑप्शन मैं बता दे रहा हूं, यूएसआईसी एक कॉलेज है उनका इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी का, यहां आपकी सत्तर हजार रुपए से भी कम में पढ़ाई हो जाएगी। इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतरीन, प्लेसमेंट बेहतरीन, सत्तर हजार रुपए पूरे चार साल का। इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी में और भी ऐसे कॉलेज हैं, ये मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूं, आप एक्सप्लोर करो, आप एक्सप्लोर करो। मैंने एक कॉलेज बता दिया यूएसआईसी, अदर कॉलेजेस आप एक्सप्लोर करो। चार से पांच ऑप्शन हैं इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी में, जहां जो फीस है बीटेक की वो एक लाख रुपए से भी कम है, पूरे चार साल की एक लाख रुपए से भी कम पे पढ़ लोगे और आपका प्लेसमेंट भी हो जाएगा। एंड लास्ट जो मेरे इस लिस्ट में कॉलेज है, वो कॉलेज के बारे में मैं क्या कहूं, यादवपुर यूनिवर्सिटी वेस्ट बंगाल में है। एंट्रेंस एग्जामिनेशन है डब्ल्यूजेई का, इसके थ्रू आप इसमें एंट्री पा सकते हो। गवर्नमेंट कॉलेज है, सरकारी डिग्री है तो उसकी मान्यता आप समझ सकते हो, डिग्री का वेटेज बहुत है। और फीस बोलो, फीस कितनी है? सेवनटीन थाउजेंड पर ईयर। और मैं एक बात बताऊं आपको, ये सेवनटीन थाउजेंड इंटू फोर कर लो आप, सेवनटीन थाउजेंड इंटू फोर सिक्सटी एट थाउजेंड, और इसमें हॉस्टल भी शामिल है, इसमें हॉस्टल भी शामिल है। अड़सठ हजार रुपए में पढ़ाई, खाना पीना, रहना, सब कुछ।
करो ना यादवपुर यूनिवर्सिटी के लिए प्रिपरेशन, क्यों नहीं करते? तो बस आईआईटीज ही नहीं है, टॉप इंस्टीट्यूशन ही नहीं है, या फिर महंगे महंगे colleges ही नहीं है इंडिया में। आपके पास कुछ किफायती कम पैसे में भी कॉलेज मौजूद हैं। और अगर आपने कम पैसे में engineering कर लिया, मान लो जितने भी colleges मैंने बताए हैं इसमें एंट्रेंस एग्जामिनेशन होता है, right? Obviously entrance examination crack करोगे तभी आपको ये colleges मिलेंगे। लेकिन आपके शहर में भी तो ऐसे बहुत सारे कॉलेज होंगे, आपके सिटी में, आपके होम टाउन में कुछ तो अच्छे engineering college के ऑप्शन होंगे। तो आप ऐसे कॉलेज को देख सकते हो, ऐसे कॉलेज सेलेक्ट कर सकते हो जो आपके नेबरहुड में है। अगर आपको नेशनल लेवल के colleges नहीं भी मिल रहे हैं, आपके नेबरहुड में आपने पढ़ लिया, कितना होगा फीस? मान लो, मान लो मैं बता रहा हूं पचास साठ हजार रुपए साल की भी फीस होगी, दो लाख रुपए में भी आपका engineering कंप्लीट हो जाएगा। चार साल में दो लाख रुपए देने हैं। मिडिल क्लास फैमिली भी आपको इसको बियर कर सकती है। और जब दो लाख रुपए में engineering कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद तीन लाख रुपए का भी अगर सालाना पैकेज मिलेगा तो, तो अब आरओआई आप कैलकुलेट करो। एक तरफ आप कहां खर्च करने जा रहे हो सत्रह अठारह लाख, बारह लाख, और उसका आरओआई कैलकुलेट करो। एक तरफ आप कहां खर्च करने जा रहे हो, अगर जो मैंने colleges बताए हैं आपको, चाहे वो सीआईसी हो, यूएसआईसी हो, यादवपुर यूनिवर्सिटी हो, जामिया मिलिया हो, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी हो, डीईआई हो, कोई भी कॉलेज हो, जबलपुर engineering college हो, इसमें हो गया तो चलो ठीक है, है ना, इसमें तो प्लेसमेंट आपको मिल ही जाएगा, बढ़िया प्लेसमेंट लेके निकलोगे आप। लेकिन नहीं भी हुआ इन कॉलेज में एडमिशन तो भी आप अपने लोकल लेवल पे तो कॉलेज ढूंढ सकते हो, ढूंढो ना अपने आसपास, और वहां पर engineering करने से आप अपने पेरेंट्स को भी सपोर्ट कर सकते हो, उनका भी तो सोचो। अगर आपके पेरेंट्स को कम पैसा, मतलब आप बीटेक में जितने कम पैसे में कर लोगे, राइट, तो वो पैसे, जो भी पैसे बचेंगे, later on you can spend on some extra certification. और आपको जॉब अगर मिल जाती है, अगर आपको कम फीस स्ट्रक्चर में पढ़ते हुए अच्छा जॉब मिल जाता है, तो इससे बेहतर बात नहीं हो सकती है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। आई होप ये पूरा कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हुआ होगा। अपने पेरेंट्स की हार्ड अर्न मनी को वेस्ट ना करें, आप अपने पेरेंट्स का प्रेशर समझें, फीस उनको देनी है, आपको तो फीस भरनी नहीं है अपनी खुद से। तो पेरेंट्स के बारे में जरूर सोचें, अपने बारे में जरूर सोचें। रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट सबसे बड़ा टर्म है, इसके बारे में जरूर सोचें कि कितना पढ़ाई में खर्च कर रहे हैं और हमको वापस क्या मिलेगा। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, लगा है तो शेयर फटाफट से कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। This is Abhishek signing off. आप अपना और अपने आसपास वालों का ख्याल रखो, कोरोना अभी खत्म नहीं हुआ है तो सेफ रहो। Take care.